हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को मालूम है, मैं प्रत्येक वीडियो में आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आता हूं। तो इस वीडियो में आपके लिए कुछ ऐसे ही क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपको आने वाले एग्जाम में आपकी बहुत सहायता करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप के अंत तक पूरा देखते रहिए और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारी वीडियो आगे भी निरंतर देख सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, गुलाम वंश के संस्थापक किसे माना जाता है? तो दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये गुलाम वंश से क्वेश्चन है और यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है कि गुलाम वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश के संस्थापक थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सांची के स्तूप को किसने बनवाया था? दोस्तों यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है सांची का स्तूप निम्न में से किसने बनवाया था? तो आप सभी को पता होगा अशोक ने सांची का स्तूप बनवाया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केरल राज्य की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों आपको केरल राज्य की राजधानी बतानी है और आप सभी को जितने भी 29 राज्य हैं और जितने केंद्र शासित प्रदेश हैं आप सभी को उनकी राजधानी पता होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी राजधानी पूछ लेता है। तो यहाँ क्वेश्चन में केरल राज्य की राजधानी पूछी गई है, तो केरल की राजधानी त्रिवेंद्रम है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, त्रिवेंद्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तानसेन किसके दरबार में रहते थे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन के बारे में आप सभी को पता होगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है कि तानसेन किसके दरबार में रहते थे? तो ये अकबर के दरबार में तानसेन रहते थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अकबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चीनी यात्री फाहियान किसके दरबार में आया था? तो दोस्तों ये जो विदेशी जितने भी हुए हैं इनको आप सभी याद कर लीजिए कि कौन किसके शासनकाल में आया था या किसके दरबार में आया था। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा है चीनी यात्री फाहियान किसके दरबार में आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में ची फाहियान आया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किस मुगल बादशाह ने मुगल बादशाह के द्वारा मनसबदारी प्रथा का प्रचलन किया गया था? तो दोस्तों मनसबदारी प्रथा किसने प्रचलन में कौन बादशाह लाया था, कौन मुगल बादशाह था जिसने मनसबदारी की प्रथा चालू की थी? तो अकबर ने मनसबदारी की प्रथा चालू की थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अकबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दक्षिण भारत का कश्मीर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है कि दक्षिण का जितना भी भारत है वहाँ का कश्मीर किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केरल को दक्षिण भारत का कश्मीर कहा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको बताना है ये दिवस है विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है। तो 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, काला पैगोडा कहाँ पर स्थित है? तो आपको बताना है कि काला पैगोडा कहाँ पर स्थित है। तो ये कोणार्क में स्थित है, यानी कि उड़ीसा में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कोणार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो यहाँ पर बताना है कि पंचतंत्र के लेखक कौन है। तो विष्णु शर्मा पंचतंत्र के लेखक हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विष्णु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सर्वाधिक मसाला उत्पादक राज्य है। तो आपको बताना है कि भारत में सबसे ज़्यादा जो मसाला उत्पादन राज्य है कौन सा है। तो केरल में सबसे ज़्यादा मसाला उत्पादन राज्य है ये। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिकंदर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? दोस्तों यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है कि सिकंदर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ए है काबुल, तो ये गलत है। बी है बगदाद, ये भी गलत है। आगे नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं, और सी है बेबीलोन, तो ये बिल्कुल सही बात है, बेबीलोन में सिकंदर की मृत्यु हो गई थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बेबीलोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खून की कमी से कौन सी बीमारी होती है? दोस्तों यहाँ आपको बताना है कि खून की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है। तो एनीमिया रोग खून की कमी से हो जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एनीमिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुरु तेग बहादुर की हत्या किस मुगल शासक ने करवाई थी? तो आपको बताना है कि जो गुरु सिखों के गुरु थे गुरु तेग बहादुर, इनकी हत्या किस मुगल शासक ने करवाई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, औरंगजेब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, एलोरा एवं एलिफेंटा में शैलकृत चैत्य किस काल की हैं? दोस्तों जैसा आप सभी को पता होगा, एलोरा और एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं तो इसमें जो शैलकृत जो चैत्य जो इसमें चित्र हैं वे किस काल के हैं इसमें हैं। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा है, तो ये राष्ट्रकूट काल के हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, राष्ट्रकूट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह है, चीन में लाल क्रांति कब हुई थी? तो आपको बताना है कि चीन में लाल क्रांति किस समय हुई थी। तो चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, उन्नीस सौ उनचास को चीन में लाल क्रांति हुई थी। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो आप सभी को पता है वेटिकन सिटी विश्व का सबसे छोटा देश है। तो, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, वेटिकन सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लखनऊ से पहले अवध की राजधानी कहाँ थी? दोस्तों आपको ये बताना है कि लखनऊ वर्तमान में जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है, इससे पहले जो अवध की राजधानी हुआ करती थी वो कहाँ हुआ करती थी, तो आपको ये बताना है। तो फैजाबाद जो अवध की लखनऊ से पहले राजधानी हुआ करती थी, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, फैजाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राजवंश की नौसैनिक शक्ति मजबूत थी? दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें पूछा है कि कौन सा राजवंश था जिसकी जो सेना थी सबसे अधिक मजबूत थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चोल वंश की नौसैनिक मजबूत जो नौसैनिक जो शक्ति थी सबसे ज़्यादा मजबूत थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चोल वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो आपको क्वेश्चन में पूछा है कि अरब सागर की राजधानी किसे कहा जाता है, तो कोचीन को अरब सागर की राजधानी कहा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, कोचीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण विकास संस्थान आरडीआई कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि ये कहाँ पर इसका जो संस्थान है, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है ग्रामीण विकास संस्थान का। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हैदराबाद में इस ये संस्थान बनी है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष कैसा दिखाई देता है? तो आप सभी को पता होगा, अंतरिक्ष जब अंतरिक्ष में कोई वैज्ञानिक जाता है वो अंतरिक्ष में, तो उसे जो हमारा अंतरिक्ष होता है उसे काला दिखाई देता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, काला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है, बिजली के बल्ब का तंतु किसका बना होता है? दोस्तों आप सभी को पता होगा ये क्वेश्चन कितनी बार ज़्यादा एग्जाम में बार बार रिपीट होता रहता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिजली का जो बल्ब तंतु होता है बना टंगस्टन का बना होता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, टंगस्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में संसदीय स्वरूप किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आपको यहाँ बताना है कि भारतीय संविधान में जो संसद का रूप है किस देश के संविधान से ये लिया गया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ब्रिटेन से संसद का स्वरूप लिया गया है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चीन में लाल क्रांति किसके नेतृत्व में किया गया? तो आप, मैं जैसे कि मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया कि चीन में लाल क्रांति कब की गई थी, और अब क्वेश्चन में पूछा है कि ये किसके नेतृत्व में की गई थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, माओ से तुंग। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन देखते हैं, संसार में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो आपको बताना है कि पूरे विश्व में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है। तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सुपीरियर झील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो दोस्तों विटामिन ए की कमी से जो बीमारी होती है रतौंधी रोग होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, रतौंधी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रैंड स्लैम किससे संबंधित है? दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा करंट अफेयर्स में जितने ये ग्रैंड स्लैम होते हैं इनसे क्वेश्चन बन जाता है और पूछ लेता है कि ये चौथा ग्रैंड स्लैम या पांचवा ग्रैंड स्लैम किसने जीता या 2018 का ग्रैंड स्लैम किसने जीता। तो यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है कि ये जो ग्रैंड स्लैम है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये लॉन टेनिस से संबंधित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लॉन टेनिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? दोस्तों यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है कि कौन से विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विटामिन बी बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डायनामाइट के मुख्य रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नाइट्रोग्लिसरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस है, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य कितने वर्षों के अंतराल पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं? तो दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप सभी को पता होगा जो हमारी राज्यसभा और लोकसभा होती है, राज्यसभा जो होती है हमारी कभी भी कभी विघटन इसका नहीं होता, ये एक स्थायी सदन है और लोकसभा अस्थायी सदन है, वो कभी भी भंग की जा सकती है। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा है कि इसके जो एक स्थायी सदस्य हैं कितने वर्षों के अंतराल पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं, यानी कि एक यानी कि कितने वर्षों पर एक बटा तीन सदस्य इसमें वापस यानी कि चुने जाते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा है, तो ये दो बार प्रत्येक दो वर्ष में एक बटा तीन सदस्य इसके चुने जाते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, प्रत्येक दो वर्ष। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व एड्स दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, एक दिसंबर। और दो दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। तो ये पॉइंट याद रखना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संसद की दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? दोस्तों यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है कि संसद के जो दोनों अधिवेशन हैं, लोकसभा और राज्यसभा की जो संयुक्त अधिवेशन होते हैं इन दोनों के, उसकी अध्यक्ष अध्यक्षता कौन करता है? तो आपको बताना है कि इसकी अध्यक्षता कौन करता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लोकसभा का अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, लोकसभा के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, चमगादड़ किस प्रकार की प्राणी है? तो आपको बताना है कि ये किस वर्ग में चमगादड़ रखी गई है, कौन किस वर्ग की ये प्राणी है। तो ये स्तनधारी वर्ग की प्राणी है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, स्तनधारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शुंग वंश के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ शुंग वंश के संस्थापक के बारे में पूछा था है कि शुंग वंश की स्थापना किसने की थी, कौन इसका संस्थापक था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पुष्यमित्र शुंग, शुंग वंश के संस्थापक थे। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पुष्यमित्र शुंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, राजा तरंगिणी के लेखक कौन है? तो आपको बताना है कि राजा तरंगिणी के लेखक कौन है। तो कल्हण इसके लेखक हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कल्हण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the making of the Mahatma film के निर्देशक कौन है? तो इसके लेखक श्याम बेनेगल हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, श्याम बेनेगल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महाबलीपुरम का रॉक कट मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों ये क्वेश्चन ने पूछा है कि महाबलीपुरम का जो रॉक मन रॉक कट मंदिर है उसका निर्माण किसने करवाया था? तो नरसिंह बर्मन फर्स्ट ने इसका निर्माण करवाया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, नरसिंह बर्मन प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कवि हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? दोस्तों ये क्वेश्चन ने पूछा है कि कवि हरिसेन थे, ये किसके दरबार के कवि थे? तो ये मैं आपको बता दूं कि ये समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुगली शब्द का संबंध किस खेल से है? दोस्तों ये क्वेश्चन आप सभी को पता होगा, आप सभी क्रिकेट देखते हैं कि गुगली शब्द जो है किस खेल में प्रयुक्त किया जाता है, तो ये क्रिकेट में इसका प्रयोग किया जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्रिकेट। तो दोस्तों ये 40 क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया था, प्रतिदिन मैं आपके लिए नए नए क्वेश्चन लेकर आता हूँ जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो प्रतिदिन वीडियो देखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अभी तक आपने हमारी पीछे की जितनी वीडियो मैंने अपलोड की है नहीं देखी है तो जल्दी से उन वीडियो को देख लीजिए और आगे भी देखते रहिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।